जेई ओशियन एकेड़मी की वह बावत स्वागत है प्यार लाड लू प्यारे स्टुडेंट्स यहाँ पर हम उटूफिशल के आफिशल वेबसाइट पे हैं और आप देख सकते हैं कि UV official के official website पे जो सबसे पहले notice आपको दिख रही है important notice against advertisement number 07 oblique VSA oblique 2020 oblique Z E&M तो आज की जो वार्दा है वो सफल रही एक तरीके से आप कह सकते हैं जो आवाज है वो सकती भाहन तक लगता है कि गूँच के चली गई हम लोगों की जो 10-35 पे आज की live class थे उसमें जो हम लोग discuss किये थे तो अगर UV official के पास ये बात पहुँच गए है या किसी भी माद्यम से तो ये बहुत अच्छी बात है और UV official अगर अभी से भी जाग जाए तो बहुत अच्छी बात है हाला कि अभी ये notice views नहीं हो रही है इसका कोई view नहीं है लेकिन फिलहाल ये एक अच्छी ख़बर है कि अच्छी information है कि आपकी एक positive news निकल के आ रही है UV official से और ये पक्का है कि ये जो notice है ये जो information है ये आपका 191 के regarding है तो 191 के regarding है पेर students तो इसमें आपका एक तरीके से आप कह सकते हैं कि plus point है और result वगेरा से regarding आपकी कोई information यहाँ पर निकल करके आ सकती है तो पहला point आप यहाँ पर देख सकते हैं advertisement नमबर आज ही का है 3-2-2022 का advertisement है मतलब की मतलब आज है लेकिन अभी ये views नहीं है यानि कि जो download और view का जो option आ रहा है सिर्फ view हो है तो हो सकता है कि official website पे आज ये कल में अपडेट हो जाए या कभी भी अपडेट हो जाए लेकिन अपडेशन इसका क्या है कि execution इसका मतलब की अब अंडर में ले लिया गया है तो results से related कोई information ये फिसल से आ सकती है कुछ दिनों में अगले कुछ दिनों में तो ये बहुत अच्छी अपडेट है बहुत अच्छी ख़बर है तो आप तक पहुचाने के लिए मैं इसको जिम्मेदार समझा और बहुत अच्छी बात है इसलिए कि positive तरीके से अच्छे तरीके और उमीद करते हैं भगवान से कि ये आपका जो रिजल्ट है वो फेवर में है ओके बेटा थैंक्यू सो मच फिर मिलते हैं कल अपने क्लास में अच्छे तरीके से motivation के साथ तत्ते के लिए सुब रातरी मस्त रहो पढ़ते रहो खाते रहो पीते रहो एकदम मस्त रहो तो information एक positive news भी official के तरब से आप सभी लोगों को अगरिम बदाई जितने भी लोगों का डिबी हुआ था और बाकी उमीद करते हैं कि ये जो information है वो आपकी correct हो overall point of view से